Hello friends, welcome back to English with Asha ma'am. आज का पैराग्राफ है good habits पर। तो good habits मीन्स अच्छी आदतें, और अच्छी आदतों का हमारी लाइफ पे क्या असर पड़ता है, कितनी इम्पोर्टेंट है good habits, उसके बारे में हम जानेंगे। अच्छी vocabulary है, आपको काफ़ी कुछ सीखने के लिए मिलेगा, एडवांस vocabulary है और साथ ही में टॉपिक के बारे में भी जानकारी मिलेगी। तो आइए शुरू करते हैं। Good habits, अच्छी आदतें। पहले हम कोटेशन से शुरू करेंगे। कोटेशन मीन्स एक कहावत है, you will never change your life until you change something you do daily. You'll, ये है कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म, that means दो वर्ड्स को जुड़ा के लिखा है। अगर हम इनको खोलेंगे तो ये होगा you plus will, you will, तो इसको इकट्ठे पढ़ेंगे you'll never change your life. आप अपनी लाइफ को, जीवन को कभी भी चेंज नहीं कर सकते अनटिल, जब तक, you change something you do daily, जब तक आप जो आप रोज करते हो, अपनी दिनचर्या होती है, आपके रोज के काम होते हैं, उसमें कोई चेंजेस ना लाओ या कुछ नॉर्मल सा चेंज ना करो। You will never change your life until you change something you do daily. तो आप अपनी लाइफ को तब तक चेंज नहीं कर सकते जब तक जो आप रोज करते हो उसमें कुछ ना कुछ चेंज ना लाओ। The secret to your success is found in your daily routine. तो सीक्रेट रहस्य और डेली रूटीन रोज की दिनचर्या। The secret to your success, success सफलता, सफलता का जो रहस्य है is found, वो पाया जाता है इन योर डेली रूटीन, आपकी दिन भर की दिनचर्या में ही आपका सीक्रेट रहस्य सक्सेस का छिपा हुआ है। तो इसमें कहने का मतलब है कि अगर आप अपनी लाइफ में कुछ चेंज लाना चाहते हो तो जो आप रोज करते हो, डेली बेसिस पर जो चीजें करते हो, उसमें थोड़ा सा चेंज लाना पड़ेगा, तो लाइफ पॉजिटिवली चेंज होगी, अफेक्टेड होगी। The secret to your success is found in your daily routine. Good habits are the architects architects of a successful and fulfilling life. Good habits जो होती है वो किसकी तरह है? आर्किटेक्ट की तरह। एंड आर्किटेक्ट मीन्स जो किसी चीज को डिजाइन करता है, डिजाइन करने वाला, उसे कहते हैं आर्किटेक्ट। तो हैबिट्स भी हमारी एक आर्किटेक्ट की तरह है of a successful and fulfilling life. हमारी जो good habits है वो किसे डिजाइन देती है? हमारी जिंदगी को एक डिजाइन देती है। तो और कैसा? Successful and fulfilling. Successful सफलतापूर्ण, फुलफिलिंग संतुष्टि देने वाला। Good habits are the architects of a successful and fulfilling life. अगर हमारी आदतें अच्छी हैं तो हमारी जो लाइफ होगी, जिंदगी होगी, वो भी सफलतापूर्ण होगी और संतुष्टि देने वाली होगी, क्योंकि जो हमारी good habits है वो आर्किटेक्ट की तरह काम करती है जो कि डिजाइन करता है किसी चीज को। तो हमारी लाइफ खुद ब खुद एक अच्छा डिजाइन या आकार पा लेती है अगर हमारी हैबिट्स अच्छी होती है। They are the small consistent actions that shape our character, character and pave the way for personal growth. They यहाँ प्रोनाउन है जो कि हैबिट्स के लिए यूज है। तो जो good habits है आर द स्मॉल, स्मॉल छोटा, कंसिस्टेंट लगातार, जो लगातार चलता है, ज्यादा चेंजेस नहीं होते हैं जिसमें, कंसिस्टेंट, और कैरेक्टर चरित्र, पेव द वे, ये एक फ्रेज है जिसका मतलब होता है शक्तिशाली बनाना या रास्ता खोल देना या रास्ता या मार्ग प्रशस्त करना। और पर्सनल ग्रोथ हमारा व्यक्तिगत ग्रोथ पर्सनल लेवल पे। So they are the small consistent actions that shape our character and pave the way for personal growth. Good habits जो होती है वो छोटी और लगातार हमारे कैसे एक्शंस होते हैं, कैसे काम होते हैं, जो कि शेप करते हैं हमारे चरित्र को और पर्सनल ग्रोथ, व्यक्तिगत ग्रोथ के तौर पे आगे बढ़ने में हमारा जो रास्ता है वो खोल देती है या रास्ता बना देती है। From waking up early and practicing gratitude. तो वेकिंग अप अर्ली आपको पता है जल्दी उठना, प्रैक्टिसिंग ग्रेटिट्यूड, ग्रेटिट्यूड मीन्स कृतज्ञता, थैंकफुलनेस, प्रैक्टिसिंग उसका अभ्यास करना। तो अब यहाँ हैबिट्स की बात हो रही है कि यहाँ से लेके और यहाँ तक, from to, from waking up early and practicing gratitude, हम शुरुआत करें, अगर बात करते हैं तो जल्दी उठना पहले सुबह, वेकिंग अप अर्ली, और उसके बाद कृतज्ञता का अभ्यास करना कि जो भी हमें भगवान ने चीजें दी है फर्स्ट ऑफ ऑल उसके लिए थैंकफुलनेस दिखाना, कृतज्ञता दिखाना। Two, maintaining a healthy lifestyle and being punctual. तो यहाँ से पहले शुरुआत होती है हमारी good habits की, उसके बाद two, to maintaining a healthy lifestyle, एक हेल्दी जीवन शैली को अपनाना, एंड बीइंग पंक्चुअल। पंक्चुअल समय का पाबंद जो होता है, समय का ध्यान रखता है, टाइम पे सोता है, टाइम पे जगता है, टाइम पे उसके काम पूरे होते हैं, पंक्चुअल समय का पाबंद। तो हमें भी पंक्चुअल होना। Cultivating good habits contributes to a positive and disciplined routine. Cultivating बनाना या विकसित करना, और कंट्रीब्यूट योगदान देना, पॉजिटिव सकारात्मक, डिसिप्लिन से भरा हुआ, डिसिप्लिन अनुशासनपूर्ण, रूटीन दिनचर्या।
तो from waking up early and practicing gratitude to maintaining a healthy lifestyle and being punctual, और उसके बाद कंटिन्यूड है सेंटेंस, कल्टीवेटिंग good habits और अपनी जो अच्छी आदतें हैं उनको विकसित करना, ये सारी चीजें कॉन्ट्रीब्यूट्स योगदान करती है to a positive and disciplined routine, कि एक हम सकारात्मक और अनुशासनपूर्ण दिनचर्या बनाएँ। अब एक बार पूरा सेंटेंस दोबारा पढ़ेंगे। From waking up early and practicing gratitude to maintaining a healthy lifestyle and being punctual, cultivating good habits contributes to a positive and disciplined routine. तो हमारी अच्छी आदतों की शुरुआत दिन की शुरुआत से ही हो जाती है। हम समय पर उठते हैं, जल्दी उठते हैं, हम कृतज्ञता का भी अभ्यास करते हैं, जो चीजें दी है उसके प्रति थैंकफुलनेस व्यक्त करते हैं, एक हेल्दी लाइफस्टाइल अपनाते हैं, अच्छी जीवन शैली, हम समय के पाबंद होते हैं और अच्छी आदतें अपनाते हैं, विकसित करते हैं। तो ये सारी चीजें फिर योगदान देती हैं कि हमारा जीवन जो है पॉजिटिव और डिसिप्लिन रहे। To a positive and discipline routine, positive सकारात्मक, डिसिप्लिन अनुशासनपूर्ण दिनचर्या। These seemingly mundane actions, these means जो अभी हमने पढ़े हैं वो सब, ये चाहे मंडेन, मंडेन मीन्स साधारण, विच आर नॉट एक्साइटिंग, जो रोजमर्रा होते रहते हैं और हमको बिल्कुल बोरियत से भरे लगते हैं, साधारण सी चीजें होती है। तो सीमिंगली मंडेन, सीमिंगली मीन्स प्रतीत होने वाली या दिखने वाली, तो ये जो सब चीजें हैं जो कि साधारण से दिखने वाले एक्शंस हैं हमारे सुबह से लेकर रात तक के, दीज सीमिंगली मंडेन एक्शंस, तो ये सारे के सारे एक्शंस जो काम है जो कि साधारण से दिखते हैं, when woven into the fabric of our daily lives, woven weave से बना है, थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब है, वीव वोव वोवन, तो बुनना, और फैब्रिक हो गया मूल ढांचा या ताना बाना, डेली लाइफ हमारी रोज की जिंदगी का। तो जो ये साधारण से दिखने वाली चीजें हैं, अगर ये बुनी जाए, जब, व्हेन तो जब होता है, जब ये बुनी जाती है हमारी रोजमर्रा की जिंदगी के ताने बाने में, फैब्रिक ताने बाने में, तब क्या होता है, they create a strong foundation for success, तब ये बनाती है एक बहुत ही शक्तिशाली फाउंडेशन, आधार, किस चीज के लिए, सफलता के लिए, एंड वेलबींग, हमारी खुशहाली के लिए। दिखने में चाहे ये सारी चीजें साधारण सी लगे, लेकिन जब हम इन सबको, इन सारी हैबिट्स को अपनी जिंदगी के ताने बाने में बुनते हैं, तब क्या होता है, हमारा जो आधार होता है जिंदगी का वो बहुत ही शक्तिशाली बन जाता है और तब सफलता और खुशहाली का रास्ता भी हमारे लिए खुल जाता है।
Good habits not only improve our efficiency efficiency but also influence our mindset. तो अच्छी आदतें जो है नॉट ओनली न केवल इम्प्रूव बेहतर बनाती है आर एफिशिएंसी हमारी क्षमता को, किसी भी कार्य करने की क्षमता को, बट ऑल्सो इन्फ्लुएंस और लेकिन प्रभावित करती है आर माइंडसेट हमारी मानसिकता को। अच्छी आदतें न केवल हमें और क्षमता से भरा हुआ बनाती है बल्कि हमारी मानसिकता को भी प्रभावित करती है। Fostering a positive outlook, fostering means विकसित करना, किसी, किसी भी चीज में विकसित करना हमारी सकारात्मक सोच, and resilience, resilience in the face of challenges. Face of challenges ये एक फ्रेज है जिसका मीनिंग है चुनौतियों का सामना करना या चुनौतियों के आगे जब हमारे सामने चुनौतियां आती हैं तो उसको हम कैसे फेस करते हैं, उसके लिए हमें तैयार करती है, पॉजिटिव आउटलुक लाती है और लचीलापन भी लाती है। रेजिलियंस लचीलापन। एम्ब्रेसिंग एंड नर्चरिंग, एम्ब्रेसिंग अपनाना और नर्चरिंग होता है देखभाल करना या पोषित करना। जब हम किसी भी चीज़ को बढ़ाते हैं, बड़ा करते हैं तो उसको कहते हैं नर्चर करना। जैसे हम पेड़ पौधों को पानी देते हैं तो वी नर्चर द प्लांट्स। किसी छोटे बच्चे को बड़ा करती है माँ, शी नर्चर्स हर बेबी। तो यहाँ पे हम good habits को नर्चर कर रहे हैं। तो अगर हम अपनाते हैं और नर्चर करते हैं, देखभाल करते हैं दीज हैबिट्स, तो nurturing and embracing these habits, इन आदतों को अपनाना और बढ़ावा देना, देखभाल करना, is a powerful investment in our overall happiness and long term success. तो ये पावरफुल इन्वेस्टमेंट, दैट मीन्स हम लोग निवेश कर रहे हैं किसी अच्छी चीज में, पावरफुल शक्तिशाली चीज में हम इन्वेस्ट कर रहे हैं और इसका फल हमको मिलेगा बाद में जाके। जैसे पैसे इन्वेस्ट करते हैं और उसका इंटरेस्ट हमको बाद में मिलता है, तो इसी तरीके से अगर अच्छी आदतों में हम इन्वेस्ट करेंगे, वो हो गई हमारी शक्तिशाली निवेश। किसी पावरफुल चीज में हम इन्वेस्ट कर रहे हैं और वो क्या मिलेगा हमको इससे, इन आर ओवरऑल हैप्पीनेस, पूरी तरीके से खुशी मिलेगी, खुशहाली बढ़ेगी, एंड लॉन्ग टर्म सक्सेस। और लॉन्ग टर्म में अगर बात की जाए तो सफलता जरूर मिलेगी, अच्छी आदतें होंगी तो जरूर सफलता मिलेगी। तो अब एक कोटेशन के साथ हम इस पैराग्राफ को एड करेंगे। Men's natures are alike. Men's यहाँ बोलेंगे इंसानों के, प्लूरल फॉर्म है, मैन सिंगुलर, मेन प्लूरल। तो मेंस हो गया व्यक्तियों के, नेचर स्वभाव, आर अलाइक, अलाइक मीन्स एक समान।
तो सभी के स्वभाव जो है एक समान होते हैं। It is their habits that separate them. वो केवल उनकी आदतें होती हैं जो लोगों को, एक व्यक्ति को दूसरे व्यक्ति से अलग करती है। तो जो जिसकी अच्छी आदतें होंगी उसको लॉन्ग टर्म में सक्सेस ज़रूर मिलेगा, जिसकी बुरी आदतें होंगी तो सफलता काफ़ी टाइम के बाद मिलेगी या हो सकता है असफल भी रहे लाइफ में। तो इसलिए good habits को सही एज में अपनाना बहुत अच्छा है, बहुत ज़रूरी है। और स्टूडेंट लाइफ में या बचपन से good habits के साथ बड़े हुए तो सफलता ज़रूर मिलेगी। I hope friends आपको आज के वीडियो अच्छा लगा होगा और काफ़ी कुछ आपने इसके ज़रिए सीखा भी होगा। If you have like the video please don't forget to like, share and subscribe. Comments में ज़रूर बताना कैसा लगा आपको और you next time. Thank you everybody for watching.